नमस्कार किसान भाइयों, आपका Agri K.N चैनल में स्वागत है। और अभी तक Agri K.N चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबाना ना भूलें। आज हम VNR के मिनी भोग धान के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं आपको। हम मिनी भोग चावल के बारे में बात कर ले तो इसका चावल दिखने में एकदम से छोटा होता है। इसका चावल सबसे छोटा और सबसे स्वादिष्ट होता है। बहुत से किसान भाइयों ने सुना होगा कि विष्णु भोग नाम का चावल बहुत ही ज़्यादा प्रचलित है अपने बीचों में, किसान भाइयों के बीचों में बहुत ही प्रचलित है। यह खाने के लिए बहुत ही अच्छा चावल होता है, बहुत ही टेस्टी चावल होता है और बहुत ही ज़्यादा लोकप्रिय चावल भी है। VNR के मिनी भोग के बारे में बात कर ली जाए तो इसके पौधे की ऊंचाई की बात कर ली जाए तो इसके पौधे की ऊंचाई होती है नब्बे से पंचानवे सेंटीमीटर के बीच में होती है। अगर इसके फसल की अवधि की बात कर ली जाए तो इसके फसल की अवधि होती है 130 से 135 दिनों के बीच में पककर तैयार हो जाता है। और इसके बीज दर की बात कर ली जाए तो बीज दर प्रति एकड़ छः के जी के दर से लगता है, जो कि एक हाइब्रिड धान है। ये आप लोगों ने अभी तक यह सुना होगा कि ओपी वैरायटी आता है और या या तो रिसर्च वैरायटी आता था, लेकिन अब हाइब्रिड भी आ चुका है इसका। हाँ किसान भाई, इसके उत्पादन की बात कर ली जाए तो उत्पादन थोड़ा सा कम होता है, लेकिन बहुत ही अच्छा होता है खाने के लिए इसका चावल। के उत्पादन दर की बात कर ली जाए तो उत्पादन दर 12 से 18 कुंटल के बीच में होता है और यह गहरे खेत के लिए होता है जिसमें पानी का ठहराव ज़्यादा समय तक बना रहता है, ऐसे खेत के लिए ही होता है। अगर इसकी बाली की बात कर ली जाए तो इसकी बालियां लंबी दिखती है और छोटे छोटे दाने भरे हुए दिखते हैं, गुच्छेदार दिखता है इसका दाना। इसके फसल में कल्लों की संख्या की बात कर ली जाए तो कल्लों की संख्या आज बहुत ही अच्छी होती है। बारीक धान में कोई भी और जानकारी चाहिए तो हमारा चैनल देखते रहा करिए और सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलें। और ऐसी ही अच्छी अच्छी जानकारी के लिए हमारा चैनल देखते रहा करें। तब तक के लिए धन्यवाद। हम आपसे अगली वीडियो में मिलते हैं।